मध्य प्रदेश के पूर्व मंत्री लक्ष्मीकांत शर्मा को श्रद्धांजलि देने सिरोंज पहुंचे राष्ट्रीय महासचिव भाजपा कैलाश विजयवर्गीय शमशाबाद के महानीम चौराहे पर अल्प समय के लिए रुके और कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। मीडिया से बातचीत के दौरान कैलाश विजयवर्गीय ने दिग्विजय सिंह के धारा तीन सौ सत्तर वाले बयान पर कहा कि बहुत शर्मनाक बात दिग्विजय सिंह के द्वारा कही गई है। आज हमारे प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा ने गृह मंत्री को पत्र लिखकर एन आई ए द्वारा जांच की मांग की है, क्योंकि ये सब जानते हैं कि दिग्विजय सिंह की बातों के और भी कई मायने होते हैं। सोनिया गांधी को धारा तीन सौ सत्तर वाले बयान पर कांग्रेस की तरफ से स्पष्टीकरण देना चाहिए। वहीं बंगाल की हिंसा पर विजयवर्गीय ने कहा कि बंगाल में हिंसा राज्य द्वारा प्रायोजित है। बंगाल में जंगल राज चल रहा है और चुनाव के बाद हमारे पैंतालीस कार्यकर्ताओं की हत्या हो गई है।
क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुत शर्मनाक है। मैं चाहता हूँ कि इसमें सोनिया जी को स्पष्ट करना चाहिए कि कांग्रेस की कांग्रेस का स्टैंड है क्या, और है तो उसे स्पष्ट करना चाहिए। और दिग्विजय सिंह जी के इस बयान की सबने निंदा की, हम भी निंदा करते हैं।
सर, मध्य प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा ने इस बयान के ऊपर से एक पत्र लिखा है गृह मंत्री जी को, एन आई ए द्वारा इसकी जांच कराने की मांग की है।
देखिए, दिग्विजय सिंह जी हमेशा इस प्रकार का बयान देते हैं कि उन बयानों पे बहुत सारे अर्थ निकलते हैं, और इसलिए वी डी शर्मा जी ने जो कहा है वो उसी संदर्भ में कहा है।
तो आप क्या चाहते हैं कि जांच होनी चाहिए?
जो हमारे प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है तो फिर हम तो उसके साथ खड़े रहेंगे।
बंगाल की राजनीति में आपने बड़े करीब से देखा है, जिस प्रकार की ममता दीदी की सरकार बनने के बाद उथल पुथल पैदा हुई है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हिंसा और बंगाल की राजनीति का पर्यायवाची संबंध है। पिछले चार दशक से वहाँ हिंसा बहुत ज़बरदस्त है। अभी भी अगर हम देखें तो इलेक्शन के बाद हमारे पैंतालीस कार्यकर्ताओं की हत्या हो गई है। तो मैं जब से प्रभारी हूँ छः साल से लगभग साढ़े तीन सौ कार्यकर्ता अभी तक हत्या हो चुकी है। सिर्फ हमारे ही दल के नहीं, सी पी एम के कम से कम पचपन कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, कांग्रेस के लगभग अस्सी कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है। तो वहाँ हिंसा की राजनीति बहुत हावी और राज्य प्रायोजित हिंसा होती है, वहाँ सरकार के द्वारा संरक्षण वाली हिंसा होती है, और ये बहुत शर्मनाक है, डेमोक्रेसी डेमोक्रेसी के लिए बहुत नुकसानदायक है।
चाचौड़ा विधायक लक्ष्मण सिंह जी ने ये आरोप लगाया है ज्योतिरादित्य सिंधिया पर कि सिंधिया जी आते हैं तो अपने मंत्रियों से मिलती है, क्योंकि उनके मंत्री भ्रष्टाचार में लिप्त रहे हैं कांग्रेस शासन में।
चाचौड़ा के विधायक ने तो दिग्विजय सिंह जी के बयान का ही विरोध किया, वो तो पूछ ही नहीं रहे यार आप। उन्होंने कहा कि धारा तीन सौ सत्तर नहीं हटना चाहिए।